Hello friends, welcome back to our channel Plantss Space. आज हम आपसे बात करेंगे कोचिया प्लांट के सीड्स के बारे में, किस तरह से कोचिया प्लांट पर बीज बनते हैं, किस तरह से आप उनको इकट्ठा करें और कैसे स्टोर करें और कौन से सीज़न में आपको ग्रो करना चाहिए। ये प्लांट हमने आपके साथ लगभग जुलाई में शेयर किया था, जब ये काफ़ी छोटा था, तो इसकी केयर टिप्स हमने आपको दी थी। तो अब ये जो पौधा है इस पर सीड्स बनने लगे हैं। ये लगभग 29 अक्टूबर की वीडियो है जिसमें इस पर सीड्स बनना शुरू हो गए हैं। तो ये सीड्स नहीं होते हैं, ये छोटी-छोटी कलियां होती हैं शुरू में इस पर, और उस कलियों में से ये छोटे-छोटे पिंक कलर के फ्लावर खिलते हैं। तो इस तरह से इस पर फ्लावरिंग होती है जो कि बहुत ही बारीक होती है, बहुत पास से जाने पर आपको ये दिखाई देगी। इस तरह से इस पर फ्लावरिंग भी होगी और फिर इसी फ्लावरिंग से ही सीड्स बनकर तैयार होते हैं। तो ये पौधा काफ़ी समय ले लेता है सीड्स बनाने में। तो लगभग हमने जुलाई में ये पौधा आपके साथ शेयर किया था और अक्टूबर में इस पर ये फ्लावरिंग आई है और अब धीरे-धीरे इस पर से सीड्स बनते रहेंगे। हम आपके साथ शेयर करेंगे कि कितने दिन में इस पे सीड्स बनकर तैयार हुए, इसलिए वीडियो को आप पूरा देखिएगा। ये एक पौधा था जो हमने ग्रो नहीं किया था, ये अपने आप से ग्रो हो गया था। कोई सीड इसमें आ गया होगा उड़कर यहाँ पे, और टायर प्लांटर में जिसमें टेन ओ क्लॉक टेन ओ क्लॉक ग्रो की हुई थी हमने, उसमें ये अपने आप से ग्रो हो गया था और इस पर भी काफ़ी सारे सीड्स बन गए हैं। तो देखिए जो वो फर्स्ट प्लांट है उस पर 35 डेज़ के बाद कुछ इस तरह से रिजल्ट है। जो वो उस पर फ्लावरिंग हुई थी वो धीरे-धीरे सीड्स के रूप में बनने लगी है। तो इस पर फल बनता है, ये फल ही कहलाता है क्योंकि ये सीड्स हैं। तो इस तरह से इस पर सीड्स बनते हैं जो कि पिंक कलर ले लेते हैं और जब ये अच्छे से पक जाते हैं तो ये ब्राउन कलर के हो जाते हैं। इनको आपको अभी डिस्टर्ब नहीं करना है जब तक ये प्लांट पूरा खुद से नहीं सूख जाता। जितनी भी इस पर हरी पत्तियां होती हैं वो पूरी तरह से नहीं सूख जाती हैं तब तक इनके सीड्स को आप बिल्कुल भी इकट्ठा ना करें, क्योंकि अभी ये सीड्स कच्चे हैं और अभी आप इनको इकट्ठा करेंगे तो ये जर्मिनेट नहीं हो पाएंगे। सूख तो जाएंगे लेकिन जर्मिनेट नहीं हो पाएंगे और आपको अच्छा रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। तो इस तरह से अभी ग्रीन लीव्स प्लांट पर हैं तो इसका मतलब अभी आपको सीड्स नहीं कलेक्ट करने हैं। तो इस तरह से बहुत सारे सीड्स आपको एक ही प्लांट से मिल जाते हैं। तो इस तरह से ये पौधा आप ज़रूर ग्रो कीजिए। देख ही सकते हैं कि आप एक पौधा ग्रो कर लेंगे अगर सीड्स आप मार्केट से लेकर आते हैं तो आप एक पौधा ग्रो कीजिए, उससे आपको काफ़ी सारे सीड्स मिल जाएंगे और आप काफ़ी सालों तक फ्री में ही पौधा तैयार कर सकते हैं। तो 45 दिन के बाद ये प्लांट कुछ इस तरह से है, लेकिन अभी इस पर आपको हल्की पिंकनेस दिखाई दे रही होगी, यानी कि इसके कुछ सीड्स तो अच्छे से पक चुके हैं जो कि ब्राउन कलर के हो गए हैं, लेकिन अभी कुछ सीड्स इसमें पिंक हैं जो कि कच्चा फ्रूट है अभी इसका।
तो कच्चा सीड है इसका, इसीलिए अभी आपको इनको नहीं कल, कलेक्ट करना है। तो इसीलिए इस बात का आप ध्यान रखें, नहीं तो प्लांट जो है जर्मिनेट नहीं हो पाएंगे, सीड्स जर्मिनेट नहीं हो पाएंगे और उनसे प्लांट नहीं बन पाएंगे। तो इसकी केयर के बारे में हमने वीडियो पहले ही अपलोड की हुई है, हमने आपको बताया, जुलाई में हमने शेयर की थी आपके साथ, ज़रूर देखिए। अगर नहीं देखी है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम वीडियो का लिंक आपके साथ शेयर करेंगे, तो वीडियो को ज़रूर चेक कीजिएगा। और वीडियो थोड़ी बहुत भी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल बटन भी प्रेस कीजिए, क्योंकि बेल बटन से ही आपको नेक्स्ट वीडियोज़ का नोटिफिकेशन मिलेगा और ऐसी ही अच्छी अच्छी इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको आगे भी मिलती रहेंगी। तो आज लगभग 52 डेज़ के बाद ये प्लांट हमने कट कर लिया है, क्योंकि ये पूरी तरह से सूख चुका है और इस पर जितने भी सीड्स थे अच्छे से बनकर तैयार हो गए हैं। तो अब हम इनको कलेक्ट करेंगे, फिर स्टोर करेंगे। स्टोर करने के लिए आपको पहले बीजों को थोड़े दिन खुले में ही रखा रहने देना होगा। किसी भी बर्तन में रख सकते हैं, पॉट में रख सकते हैं या ओपन कंटेनर में किसी में भी रख सकते हैं, क्योंकि इनको बंद नहीं करना है। अगर आप इनको बंद कर देंगे तो इसमें फंगस लग सकती है। थोड़े दिन आपको इनको छाँव में रखना है, खुली हुई जगह पर, और इनको बंद बंद नहीं करना है। हल्का मॉइस्चर इनका ख़त्म हो जाए, धूप में नहीं रखना है बिल्कुल भी, छायादार जगह पर रखिए, जहाँ पर हल्का अंधेरा भी हो ऐसी जगह पर रखिए। और लगभग इनको 10 से 12 दिन के बाद आप बाद में इनको स्टोर कर सकते हैं। तो इस तरह से सारे जो इनके सीड्स होते हैं इस तरह से आप झाड़ लीजिए, इसमें से निकाल लीजिए, बहुत आसानी से निकल जाते हैं। बहुत छोटे होते हैं इसलिए आपको ध्यान रखना होगा इधर उधर बिल्कुल भी ना गिरने पाएँ। कोई बड़ा सा आप कोई नीचे लीजिए कपड़ा और उस पर आप इनको इकट्ठा कीजिए, काफ़ी सारे सीड्स मिल जाएंगे आपको इस तरह से। इनको कब ग्रो करना है, आप इनको लगभग फरवरी एंड से या मार्च से आप इनको स्टार्ट कर सकते हैं ग्रो करना, और आप इनको लगभग जुलाई तक कभी भी ग्रो कर सकते हैं। काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको मिल जाएगा जुलाई तक, यानी कि आप फरवरी लास्ट से जुलाई तक कभी भी इसको ग्रो कीजिए। वैसे तो आप इसको रेनी सीज़न में भी ग्रो करेंगे तो भी आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाता है, लेकिन उसकी हाइट प्लांट की ज़्यादा नहीं बढ़ पाती है, इसलिए आप जुलाई के बाद इसको बिल्कुल भी ना ग्रो करें। जुलाई से पहले पहले आप इसको ज़रूर ग्रो कीजिए, नहीं तो इसकी हाइट नहीं बढ़ेगी। प्लांट तो बहुत अच्छे से चल जाएगा लेकिन हाइट नहीं बढ़ेगी तो अच्छा नहीं लगता है, हाइट ज़्यादा नहीं बढ़ेगी तो। और इस तरह से आप इसको टेन इंचेस के पॉट तक में ग्रो कर सकते हैं, बहुत अच्छे से ग्रोथ कर लेता है। बहुत ज़्यादा बड़ा पॉट को देने की आपको ज़रूरत नहीं है। तो इस तरह से इसमें काफ़ी सारे सीड्स बन गए हैं। इनको आप छायादार जगह पर रखिए जहाँ पर धूप ना आती हो और सूखी हुई जगह हो, नमी वाली जगह ना हो और हल्का अंधेरा हो। ऐसी जगह पर आपको इस तरह के बॉक्स में आप इसको रख सकते हैं, जो ओपन बॉक्स होता है या फिर कोई भी बर्तन आप लीजिए उसमें रख सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। Thank you.